Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. So finally paramedical वालों के लिए Choice Filling के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। भले अभी तक वेबसाइट में आया नहीं है, बट पेपर कटिंग जो कि न्यूज़पेपर का पेपर कटिंग के माध्यम से मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। कब से कब आप लोग का Choice Filling होगा, फिर सीट अलॉटमेंट लेटर कब जारी किया जाएगा, कब जाकर आपको एडमिशन लेना है, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करूँगा, ठीक है। क्योंकि बहुत जन को हिंदी में भी थोड़ा बहुत समझ में नहीं आता है, तो इसलिए मैं थोड़ा ईजी वे में थोड़ा आपको समझा देता हूँ, ठीक है। और अगर आपको लगे कि हिंदी को इंग्लिश में छाप दिया है, इंग्लिश में बोल रखा खाली, तो आपको देखने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंटेटर्स हैं जो कमेंट करते हैं कि जो हिंदी में उसी को इंग्लिश में बता दिया, कोई एक्स्ट्रा कुछ बताया नहीं, ठीक है। अगर आपको नहीं देखना तो मत देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जिनको समझ में नहीं आ रहा वो लोग देख के लाइक करके चल जाइएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ online registration and choice filling of seat allotment जो कि 24 तारीख से चालू होने वाला है और इसका जो लास्ट डेट है वो 1 तारीख है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है आपको, Choice Filling वगैरह करना है, पहले रजिस्ट्रेशन करना है और Choice Filling करना होगा, ठीक है, आप आपके रैंक के अनुसार, ठीक है। जो जो कॉलेजेस में सीट्स अवेलेबल है उसके रिगार्डिंग आपको Choice Filling करना है, ठीक है। uh, कितने कॉलेजेस में कौन सा कौन सा कॉलेजेस में कितना सीट्स अवेलेबल है, किस रैंक वाले को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफरेंस रखना ज़रूरी है, इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो डाल चुका है, ठीक है। आप आई आई सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि किस रैंक वाले को कैसा कौन सा कॉलेज प्रेफरेंस रखना ज़रूरी है, ठीक है। उसमें आपको आइडिया मिल जाएगा। उसमें आपको ये भी पता चल जाएगा कि कितने गवर्नमेंट कॉलेज है, कितने प्राइवेट कॉलेजेस है, और वो सब गवर्नमेंट कॉलेज में कितने सीट्स अवेलेबल है, कितने प्राइवेट कॉलेजेस में कितना सीट अवेलेबल है, कितने से कितना सेवन रैंक वाले स्टूडेंट ये प्रेफरेंस रख सकता है, गवर्नमेंट में कितने से कितने रैंक वाले स्टूडेंट प्राइवेट में प्रेफरेंस रख सकता है। सारा कुछ इस वीडियो में बताया था, आप आई सेक्शन में ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब है आपका प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लिस्ट और सीट अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा, जिसमें से आपको पता चलेगा आपके प्रेफरेंस के हिसाब से आपको कौन सा कॉलेज मिला है, ठीक है, जो कि 6 तारीख को मेंशन किया जाएगा और 15 तारीख लास्ट डेट है, ठीक है। अब लग, आपको लग रहा होगा 6 तारीख से 15 तारीख तक आप इतना लंबा डेट दिया है सीट अलॉटमेंट लेटर के लिए। जी नहीं, सीट अलॉटमेंट लेटर जो वो एक दिन में डाउनलोड हो जाएगा। बस आपको 6 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच आपको कॉलेज जाकर आपको एडमिशन ले लेना है, जो कॉलेज आपको अलॉट किया जाएगा, ठीक है। आपको 6 तारीख, अगर आपका 6 तारीख को सीट अलॉटमेंट लेटर आ जाता है तो आपको 7 नहीं तो 8 तारीख से जाके आपको कॉलेज में जाना होगा, जो अलॉट किया गया है वो कॉलेज में जाकर आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरिफिकेशन करवाना होगा और आपको एडमिशन करवा लेना होगा, ठीक है। ये हुआ आपका first round of online counselling को लेकर, ठीक है। अभी आप खाली first round of online counselling को डिपेंड कीजिए, सेकंड राउंड जब होगा उसके रिगार्डिंग फिर मैं बाद में वीडियो लाऊंगा कि उसमें कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अभी आप सिर्फ फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए उतना मतलब ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
और नीचे और भी क्या लिखा है, फोर्थ पॉइंट में लिखा है कि जो लिंक जारी किया जाएगा काउंसलिंग को लेके वो JCECE के वेबसाइट में जारी किया जाएगा। इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो लाऊंगा, कैसे आप लोगों को Choice Filling करना है उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो लाऊंगा शाम को, जब अगर लिंक जारी किया जाता है तो, ठीक है। पूरा डिटेल प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको Choice Filling करना है, ओके। तो आप वो वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है, क्योंकि अगर वो वीडियो देख लो कि आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। बात करते हैं आ, कितना फ़ीस देना होगा, ठीक है, मतलब Choice Filling के लिए कितना पैसा आपको देना होगा ऑनलाइन, वो है ना। General E W S B C one B C two के लिए four thousand four four hundred rupees देना होगा। S T S C female candidate of all categories के लिए रुपीज़ टू फिफ्टी देना होगा, ठीक है। तो ये हुआ आपका first round of online counselling को लेकर, ठीक है। मैंने फिफ्थ पॉइंट और ये वाला पॉइंट मैंने इसलिए अभी एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि ये सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए है, है ना। अभी आप सिर्फ जो जो पॉइंट्स मैंने आपको बताया वो सब खाली फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए, जो जो मैंने आपको बताया वो सब फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। आप वो वीडियो को देख लीजिएगा, कौन सा कॉलेज में मिलने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है, प्रेफरेंस क्या रखना चाहिए according to your rank, I button में मिल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you.